लास्ट क्लास में हमने Herdmania का डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ा था। आज हम Herdmania का respiratory system, excretory system, nervous system और Sense organs पढ़ेंगे। Herdmania का Respiratory सिस्टम हम देखें तो जो पानी, समुद्री जल जो फेरिंग्स में एंटर होता है उसमें डिसॉल्व ऑक्सीजन होती है और फेरिंजियल वॉल जो होती है Herdmania की उसमें नेटवर्क होता है ब्लड वेसल्स का, वेस्कुलर सप्लाई होता है, थिन होती है और वहाँ पर गैशियस एक्सचेंज होता है। ऑक्सीजन जो होता है, डिसॉल्व ऑक्सीजन पानी से जो आता है वो एब्जॉर्ब हो जाता है और कार्बन डाइऑक्साइड डिफ्यूज़ हो जाती है। Respiratory सरफेस लॉन्जिट्यूडनल फोल्ड्स के द्वारा भी इंक्रीज होता है और पेपिले भी पाए जाते हैं। इसके अलावा वेस्कुलर ट्रेबिक्यूली जो होती हैं एट्रियम में, उनके द्वारा भी गैशियस एक्सचेंज होता है। चेस्ट में वेस्कुलर एम्प्यूले पाए जाते हैं और ब्लड वेसल्स होती हैं जो कि एक्सेसरी Respiratory ऑर्गन का कार्य करती हैं। तो यहाँ पर ये इसकी गैशियस एक्सचेंज किस प्रकार से होता है ये मैंने आपको बताया है। यहाँ पर इसमें ब्लड में Respiratory पिगमेंट ज़रूर होता है, परंतु इसका रेस्पिरेशन में या ऑक्सीजन के एब्जॉर्प्शन में कोई रोल नहीं होता है। नेक्स्ट हम इसमें देखेंगे Herdmania का Excretory सिस्टम। दास के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो Herdmania pallida में जो Excretory ऑर्गन होता है वो न्यूरल ग्लैंड है। ये लाइट ब्राउन कलर का इलिप्टिकल स्ट्रक्चर होता है। मिड डॉर्सली ये मेंटल में पाया जाता है, नर्व गैंग्लियन के जस्ट ऊपर या ब्रेन के जस्ट ऊपर, और इसमें बहुत सारी पेरिफेरल ट्यूब्यूल्स निकले हुए होते हैं, ब्रांचेस होती हैं जो कि कुछ सेंट्रल ट्यूब्यूल से निकलती हैं और एक कैनाल के द्वारा ये पूरी लेंथ में ये रन करती हैं। तो यहाँ पर हम देखें ये जो कैनाल होती है एक छोटी सी डक्ट के द्वारा दोनों जो एंटीरियर नर्व्स होती हैं उनके ऊपर, उनके बीच से रन करती हुई एक सिलिएटेड फनल के द्वारा प्री ब्रैंकियल जोन में डॉर्सल ट्यूबरकल के बेस पर ये खुलती हैं।
तो ये मैं आपको स्ट्रक्चर यहाँ दिखा देती हूँ कि ये क्या स्ट्रक्चर है। तो ये मैंने आपको बताया, ये न्यूरल ग्लैंड है, ये एक इलिप्टिकल सा स्ट्रक्चर होता है ये न्यूरल ग्लैंड। और जैसा मैंने आपको बताया ये सेंट्रल ब्रांचेस होती हैं इस, इसमें, और इन ब्रांचेस से ये बहुत सारे ट्यूब्यूल्स निकल रहे हैं, ब्रांच ट्यूब्यूल्स होते हैं। और ये ब्रांच ट्यूब्यूल्स, ये सेंट्रल डक्ट जो है ये आगे जाकर एक फनल के द्वारा ये डॉर्सल ट्यूबरकल के बेस पर खुलती है प्री ब्रेंकियल रीजन में, प्री ब्रेंकियल जोन में ये फेरिंग्स के खुलती है। यहाँ पर मैंने बताया जो मेन डक्ट है, जो ये मेन डक्ट जो ये रन कर रही है, वो मेन डक्ट ये न्यूरल नर्व गैंग्लियन जो है, ये ब्रेन है, उसकी एंटीरियर नर्व्स के बीच से निकलती हुई ये डॉर्सल ट्यूबरकल के बेस पर ये जाकर ये यहाँ पर खुलती है। तो ये मैंने आपको यहाँ पर इसका डॉर्सल ट्यूब न्यूरल ग्लैंड का स्ट्रक्चर आपको बताया है। तो ये न्यूरल ग्लैंड जो होता है इसका Excretory फंक्शन है और इसमें नेफ्रोसाइट सेल्स होते हैं, Excretory सेल्स होते हैं और वो एक्चुअली ब्लड के नेफ्रोसाइट्स होते हैं जो ब्लड में पाए जाते हैं। और उनका मेन काम होता है ज़ैंथिन और यूरेट पार्टिकल्स को कलेक्ट करना, और न्यूरल ग्लैंड की जो डक्ट होती है उसके द्वारा ये प्री ब्रेंकियल जोन में इनको पहुंचा देता है। इसके अलावा ये न्यूरल ग्लैंड जो होता है इसका एक और फंक्शन है कि ये एक और एक हार्मोन सिक्रीट करता है जो ओविपोजिशन को कंट्रोल करता है, डेवलपमेंट और मेटामॉर्फोसिस को भी कंट्रोल करता है। तो ये वर्टिब्रेट्स के जो पिट्यूटरी ग्लैंड होता है उसके ये होमोलोगस माना जाता है। तो ये इसका Excretory सिस्टम है Herdmania का। नेक्स्ट हम इसमें Nervous system Herdmania का देखेंगे। जो Nervous system Herdmania का है बहुत ही सिंपल और डीजनरेट टाइप का होता है। ये एक पिंक कलर का इलोंगेटेड सॉलिड नर्व गैंग्लियन होता है जिसे ब्रेन भी कहते हैं या सेरेब्रल गैंग्लिया कहते हैं। ये मेंटल में एम्बेडेड रहता है और दोनों साइफन्स जो होते हैं डॉर्सल रीजन में, दोनों साइफन्स के बीच में ये पाया जाता है। और आप देखें कि Herdmania में हम देखें तो ये जो नर्व गैंग्लियन है, ये न्यूरल ग्लैंड के नीचे पाया जाता है। Herdmania में आपको मैं दिखा रही हूँ कि ये न्यूरल ग्लैंड है, उसके नीचे ये इलोंगेटेड स्ट्रक्चर है और इसे सेरेब्रल गैंग्लिया, ये नर्व गैंग्लियन कहते हैं। और इसमें जो ये नर्व गैंग्लियन या ब्रेन है, इसमें बाइपोलर और मल्टीपोलर नर्व सेल्स होते हैं। एंटीरियर रीजन में ये तीन नर्व्स निकलती हैं। एंटीरियर रीजन में नर्व गैंग्लियन के तीन नर्व्स निकलती हैं जो कि ब्रेंकियल साइफन को जाती हैं। ये इनर्वेट करती हैं ब्रेंकियल साइफन को, जबकि पोस्टीरियर एंड से दो नर्व्स निकलती हैं जो कि एट्रियल साइफन को जाती हैं। फिर हम इसमें न्यूरल कॉम्प्लेक्स देखें तो तीन स्ट्रक्चर्स न्यूरल कॉम्प्लेक्स बनाते हैं। एक होता है न्यूरल ग्लैंड, दूसरा होता है नर्व गैंग्लियन और तीसरा होता है डॉर्सल ट्यूबरकल, और ये तीनों मिलकर न्यूरल कॉम्प्लेक्स बनाते हैं। Sense organs Herdmania के देखें तो एज सच इसमें Sense organs नहीं होते हैं, पर कुछ सेल्स और नर्व एंडिंग्स होती हैं जो रिसेप्टर्स का कार्य करती हैं। तो इनमें पहला होता है टेंगो रिसेप्टर, मतलब सेंसिटिव टू टच। और ये क्या होते हैं, ये नॉन वेस्कुलर एरियाज होते हैं टेस्ट के, जिनमें कुछ ये सेल्स स्कैटर्ड रहते हैं, साइफन के मार्जिन्स पर होते हैं, टेंटिकल्स पर होते हैं, वेस्कुलर एम्प्यूले होते हैं, उन पर होते हैं ये सेल्स। दूसरा है photo receptor, mean sensitive to light, और ये पिगमेंटेड सेल्स होते हैं जिनमें रेड पिगमेंट और ग्रैन्यूल्स होते हैं, और ये साइफन्स के मार्जिन्स और वेस्कुलर एम्प्यूले में ये पाए जाते हैं। थर्ड ये जो है rheoreceptor, mean sensitive to water currents, और ये जो सेल्स होते हैं ये भी साइफन के एपिकल मार्जिन जो होते हैं उन पे पाए जाते हैं। Next is thermoreceptor, mean sensitive to temperature, और ये भी साइफन के मार्जिन्स पर, ये, ये साइफन्स पर पाए जाते हैं। Then are the chemoreceptors. Chemoreceptors sensitive to chemicals, और ये टेंटिकल्स और डॉर्सल ट्यूबरकल इसमें आते हैं। टेंटिकल्स में हम देखें तो ब्रिंकियल टेंटिकल्स जो होते हैं उनमें रिच सप्लाई होता है नर्व्स का, और ऑल्फैक्टरी स्ट्रक्चर्स इनको मानते हैं, ऑल्फैक्टरी नेचर होता है, और ये पानी जो एंटर होता है ब्रेंकियल साइफन से उसकी क्वालिटी को टेस्ट करता है और फूड पार्टिकल्स के साइज को भी ये टेस्ट करता है जो कि फेरिंग्स में एंटर होते हैं। सेकेंड जो स्ट्रक्चर इसमें है डॉर्सल ट्यूबरकल, ये एक छोटा सा सेंसरी स्ट्रक्चर होता है। मिड डॉर्सली प्री ब्रेंकियल जोन में ये पाया जाता है और at the junction of the peripharyngeal band and dorsal lamina, peripharyngeal band और डॉर्सल लेमिना के जंक्शन पर ये स्ट्रक्चर पाया जाता है। डॉर्सल लेमिना और ये पेरीफेरेंजियल बैंड और प्री ब्रेंकियल जोन में ये स्ट्रक्चर ये पाया जाता है डॉर्सल ट्यूबरकल। डॉर्सल ट्यूबरकल जो होता है, अगर आप देखें तो डॉर्सल ट्यूबरकल ये किसका बना हुआ होता है? Dorsal tubercle is made up of two chemi spirally coiled, two conical spirally coiled lobes का बना है। दो ये स्पाइरली कॉइल्ड कोनिकल लोब्स का ये बना हुआ होता है और सिमिलरली कॉइल्ड होते हैं। सीलिएटेड नैरो ओपनिंग होती है इनकी, जो कि ये जो डॉर्सल ट्यूबिकल होता है इसके ब्रॉड बेस पर ये आकर खुलती है और ये कॉन्वेक्स बेस होता है इसका, dome like base dorsal tubercle के, वहाँ पर ये दोनों लोब्स आकर ये खुलते हैं। और ये जो डॉर्सल ट्यूबिकल का जो सरफेस होता है इस पर सीलिएटेड कोलमनर एपिथेलियम होती है और रिच नर्व सप्लाई होता है। तो ये डॉर्सल ट्यूबिकल जो है it serves to smell and taste the water which enters the pharynx. तो ये इसका फंक्शन क्या हो गया? It is both olfactory and gustatory receptor. तो आज हमने इसके Herdmania का respiratory system, excretory system, nervous system और Sense organs हमने पढ़े हैं। नेक्स्ट क्लास में हम इसका पढ़ेंगे, इसका हम ब्लड वेस्कुलर सिस्टम पढ़ेंगे। नेक्स्ट क्लास में हम Herdmania का ब्लड वेस्कुलर सिस्टम पढ़ेंगे।